इसी के साथ अगली बड़ी खबर, धान की खरीदारी पर मंत्री ने लगाई रोक। रामेश्वर उरांव ने कहा, गीला धान खरीद कर सरकारी खजाने को नहीं पहुंचाएंगे नुकसान। Ranchi में धान की खरीदारी प्रक्रिया शुरू होते ही बंद कर दी गई है। खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने निर्देश जारी कर इसे रोकने के लिए कहा है। उन्होंने इसे पंद्रह दिनों तक स्थगित करने के लिए कहा है। खाद्य आपूर्ति मंत्री ने कहा है कि अभी धान गीला है, गीला धान खरीदना सरकारी खजाने के साथ बेईमानी करने के बराबर होगा। Ranchi में एक दिन पहले ही क्रय केंद्रों से धान की खरीदारी शुरू हुई थी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, झारखंड में अब पान सिगरेट बेचने के लिए लेना होगा लाइसेंस। झारखंड में पान सिगरेट और तंबाकू उत्पादन बेचने वालों को अब लाइसेंस लेना होगा। वहीं नई बहाली में सरकारी नौकरी पाने वालों को अब तंबाकू सेवन नहीं करने के साथ शपथ पत्र देना होगा। कार्मिक विभाग को इसके लिए निर्देश भेजे गए हैं। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में स्टेट टोबैको कंट्रोल कोऑर्डिनेशन कमेटी की मंगलवार को हुई बैठक में इस प्रावधान को सख्ती से लागू करने का निर्देश दिया गया है। के साथ अगली बड़ी खबर, रामगढ़ को कोरोना मुक्त बनाने के लिए जांच में तेजी जरूरी। जिला समाहरणालय सभागार में मंगलवार को उपायुक्त संदीप सिंह ने जिले में कोरोना के तहत हो रहे कार्यों की समीक्षा की। इस दौरान सबसे पूर्व उपायुक्त ने civil surgeon Ramgarh doctor Neelam Chaudhary से जिले के अलग अलग प्रखंडों में अब तक हुए कोरोना जांच के संख्या की जानकारी ली। इस दौरान उपायुक्त ने सिविल सर्जन को नियमित अंतराल पर प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों के साथ कार्यों की समीक्षा कर कोरोना जांच में तेजी लाने का निर्देश दिया है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, जिले के पांच स्कूलों का मुख्यमंत्री स्वच्छता पुरस्कार के लिए चयन। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद निदेशक ने मुख्यमंत्री स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार के विजेताओं का सूची जारी कर दी है। राज्य स्तर पर कुल 119 स्कूलों को इस पुरस्कार के लिए चयनित किया गया है। गुरुवार तीन दिसंबर को प्रोजेक्ट भवन Ranchi में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सांकेतिक रूप से नौ स्कूलों को स्वच्छ विद्यालय का पुरस्कार देंगे।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, डीसी ने जिले में हर तीन पंचायत पर एक धान क्रय केंद्र खुलवाने की मांग की। जिला किसान मंच के एक प्रतिनिधि मंडल ने मंगलवार को एसी संतोष कुमार सिन्हा के माध्यम से डीसी दिव्यांशु झा का ज्ञापन सौंपा है। इसमें कहा गया है कि Chatra एक कृषि प्रधान जिला है। यहाँ हर आर्थिक स्तर के किसान हैं। इनकी अनेक समस्याएं हैं जो इनकी हालात को बद से बदतर कर रही है, परंतु सबसे विकट समस्या समर्थन मूल्य पर किसानों द्वारा धान विक्रय की है। वर्तमान समय में धान क्रय केंद्र नहीं खुलने के कारण किसान मजबूर होकर औने पौने दामों अर्थात दस से बारह रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान बिचौलियों के पास बेचना शुरू कर दिया है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, इग्नू में री रजिस्ट्रेशन की तिथि 15 जनवरी तक बढ़ी। इग्नू में जनवरी सत्र 2021 के लिए स्नातक द्वितीय, तृतीय एवं स्नातकोत्तर द्वितीय वर्ष एवं M B A, B C A, M C A semester कार्यक्रमों में पुनः पंजीकरण का लिंक विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, जिसका अंतिम तिथि आगामी 15 जनवरी 2021 तक है। उक्त बातों की जानकारी केबी महिला महाविद्यालय में चल रहे इग्नू अध्ययन केंद्र के समन्वयक डॉक्टर बी डी त्रिवेदी ने दी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, पुरानी पेंशन व्यवस्था जारी रखने के लिए जिले के 6000 कर्मियों ने मनाया काला दिवस। N M O P S Jharkhand के आह्वान तथा प्रांतीय कार्यकारिणियों के निर्णय अनुसार जिले भर के सभी कार्यालयों में सरकारी कर्मियों ने काला दिवस और काला बिल्ला लगाकर अपने कार्यालयों में काम किया। हजारीबाग जिला अंतर्गत लगभग 6000 कर्मियों ने काला बिल्ला लगाकर सरकार के समक्ष अपना रोष प्रकट किया। साथ ही जिले के उपायुक्त को ज्ञापन देकर पुरानी पेंशन लागू करने के लिए मुख्यमंत्री को पत्र प्रेषित करने का आग्रह किया। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, निगम क्षेत्र में दो हजार छह सौ पैंसठ सी एन जी ऑटो को मिलेगा परमिट, 20 किलोमीटर का होगा दायरा, 30 तक परमिट के लिए करें आवेदन। Ranchi में बढ़ते प्रदूषण व पर्यावरणीय दृष्टिकोण से सीएनजी ऑटो चलाने का रास्ता खुल गया है। नगर निगम क्षेत्र में सीएनजी ऑटो का परमिट जारी करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। दो हजार छह सौ पैंसठ नए सीएनजी ऑटो को परमिट दिया जाएगा, जिसका परिचालन दायरा 20 किलोमीटर में होगा। Regional transport officer Niranjan Kumar ने कहा कि वाहन मालिकों से कहा गया है कि वे 30 दिसंबर तक आवेदन जमा करें। वैसे वाहन मालिक जिसके नाम से ड्राइविंग लाइसेंस होगा उन्हें प्राथमिकता दी जाएगी।
डीएल की छायाप्रति व अभिप्रमाणित करना संलग्न करना होगा। वैसे वाहन मालिक को परमिट निर्गत किया जाएगा जिनका अस्थायी अस्थायी निवास Ranchi नगर निगम क्षेत्र में होगा या व्यवसाय के दृष्टिकोण से Ranchi में कार्यालय हो। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, अगले तीन दिनों तक सामान्य रहेगा मौसम, छह दिसंबर से रहेगा कोहरा। Ranchi की सुबह बुधवार को गुनगुनी धूप के साथ हुई। आसमान पूरी तरह साफ है। तेज धूप के साथ मौसम में गर्माहट भी बढ़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले तीन दिनों तक Ranchi में इसी तरह का मौसम रहेगा। रविवार से घना कोहरा लगना शुरू हो जाएगा। मंगलवार को शहर का अधिकतम तापमान 26 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 11 डिग्री सेल्सियस रहा। बुधवार को भी तापमान में बदलाव होने की संभावना नहीं है। के साथ अगली बड़ी खबर, Ranchi से खुलने वाली आधा दर्जन special train की टाइमिंग में बदलाव, भीड़ बना कारण। Ranchi से खुलने वाली आधा दर्जन स्पेशल ट्रेनों के समय में बदलाव किया गया। रेलवे ने इस संबंध में सूची जारी कर दी है। यह बदलाव तीस दिसंबर के लिए। Ranchi रेल मंडल के सीपीआरओ नीरज कुमार ने बताया कि भीड़ को देखते हुए टाइमिंग की आंशिक बदलाव किया गया है। बुधवार से सभी ट्रेन नई समय सारिणी के मुताबिक ही चलेगी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, कोरोना देश में मरीजों का आंकड़ा पंचानवे लाख के पार, अप्रूवल के बाद पंजाब में सीएम अमरिंदर लेंगे वैक्सीन का पहला डोज। देश में कोरोना मरीजों का आंकड़ा पंचानवे लाख के पार हो गया है। अब तक पंचानवे लाख चार हजार आठ सौ तीन लोग संक्रमण की चपेट में आ चुके हैं। इसमें चार लाख छब्बीस हजार दो सौ सात मरीजों का इलाज चल रहा है, जबकि नवासी लाख अड़तीस हजार एक सौ सोलह लोग ठीक हो चुके हैं। संक्रमण से जान गंवाने वालों की संख्या अब एक लाख अड़तीस हजार दो सौ इक्यावन हो गई है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, विदेशों में भी किसानों के लिए लड़ाई। अमेरिका, कनाडा में बसे पंजाबियों ने सोशल मीडिया कैंपेन शुरू किया, प्रोटेस्ट की लाइव स्ट्रीमिंग कर रहे। कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली बॉर्डर पर चल रहे किसान आंदोलन को दुनिया भर में समर्थन मिल रहा है। खास तौर के से कनाडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और दूसरे देशों में बसे पंजाबी सोशल मीडिया पर किसान आंदोलन कर सपोर्ट कर रहे हैं। इन देशों में आंदोलन के समर्थन में प्रोटेस्ट किया जा रहा है और इनकी सोशल मीडिया पर लाइव स्ट्रीमिंग भी की जा रही है। पंजाबी सोशल मीडिया के हर जरिए से इस आंदोलन को बढ़ाने में काम कर रहे हैं।
इसी के साथ अगली बड़ी खबर, सुप्रीम कोर्ट की झारखंड सरकार को फटकार कर कहा, अपनी मर्जी से रेवड़ियां बंटवाने की मानसिकता छोड़े। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार को एक औद्योगिक इकाई को नीतिगत लाभ के तहत कानूनी पात्रता से वंचित कराने के मामले में झारखंड सरकार को आड़े हाथ लेते हुए कहा कि राज्य को शासक होने के नाते अपनी मर्जी से रेवड़ियां देने की औपनिवेशिक मानसिकता को त्यागना चाहिए और वह निष्पक्ष और पारदर्शी तरीके से काम करने के लिए बाध्य है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, गिरिडीह में दर्दनाक सड़क हादसे में पति पत्नी और बेटी की मौत, परिवार में पारस मातम। गिरिडीह के गैडे थाना क्षेत्र के गैडे में देर रात हुए सड़क हादसा में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई। मृतकों में बयालीस वर्षीय जितेंद्र गिरी, उनकी बत्तीस वर्षीय पत्नी आशा देवी और बारह वर्षीय बेटी प्रीति कुमारी की मौत हो गई। घटना मंगलवार देर रात करीब बारह बजे की है। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, प्रदूषण से हाँफ रही झारखंड की कोयला नगरी Dhanbad को आबो हवा बदलेगी, नगर निगम की ये है तैयारी। झारखंड में प्रदूषण नियंत्रण को लेकर झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड बनाया गया है, लेकिन अब तक इसका कोई खास असर नहीं दिखा। देश के सबसे प्रदूषण शहरों की सूची में झारखंड को कोयला नगरी Dhanbad का झरिया टॉप पर है। ग्रीन पीस इंडिया की रिपोर्ट ने इसी वर्ष इस पर मुहर लगा दी है। दो दिसंबर को प्रति वर्ष राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस मनाया जाता है ताकि लोग जागरूक हो और इस पर नियंत्रण पाया जा सके। एक बार फिर प्रदूषण से छुटकारा को लेकर Dhanbad नगर निगम की ओर से कवायद शुरू की जाएगी। इसी के साथ अगली बड़ी खबर, नक्सलियों ने बॉक्साइट माइन क्षेत्र से तीन कर्मियों का किया अपहरण। झारखंड व छत्तीसगढ़ पुलिस की संयुक्त छापेमारी अभियान जारी। झारखंड और छत्तीसगढ़ सीमा क्षेत्र पर हिंडाल्को द्वारा संचालित बॉक्साइट माइंस एवं कांटा घर से एक सुपरवाइजर समेत तीन सुरक्षा गार्डों का अपहरण हथियारबंद नकाबपोशों द्वारा किया गया है। अपहरण की घटना गत शनिवार की है। छत्तीसगढ़ राज्य के समरी थाना क्षेत्र के सराईडीह और जलजाली गांव में संचालित राजेंद्रपुर माइंस के सुपरवाइजर रामधनी यादव तथा लातेहार जिले के महुआटांड़ थाना क्षेत्र के कुकुदपाट कांटा घर की सुरक्षा गार्ड सूरज सोनी तथा संजय यादव का अपहरण किया हुआ है। लातेहार एसपी ने इस घटना के पीछे नक्सलियों के हाथ होने की संभावना व्यक्त की है। वहीं अगाऊ लोगों की बरामदगी के लिए झारखंड व छत्तीसगढ़ की पुलिस संयुक्त छापेमारी अभियान चला रही है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।